दोस्तों, आज से हम bihar deled entrance exam 2023 के लिए मैथ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। दोस्तों, यदि आप अभी से मैथ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं तो दोस्तों मैथ तो आपका स्ट्रांग होगा ही, प्लस दोस्तों आप जो है मैथ में काफ़ी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आज से जो मैं आपको मैथ के क्वेश्चंस करवाऊंगा, प्लीज़ दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस को साथ में जरूर सॉल्व करें। चलिए तो अब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, स्टार्टिंग के जो ये तीन क्वेश्चंस है ये काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो दोस्तों इन तीनों क्वेश्चंस का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। हम इनके आगे के क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बार बता देता हूं कि इस क्वेश्चंस को जो है ना आप शॉर्टकट ट्रिक से कैसे कर सकते हैं। इसको करने के दो तरीके हैं, बट दोस्तों एक शॉर्टकट ट्रिक ये है कि आप दोस्तों इसको जो है ना इस तरीके से भी कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप इसको इस तरीके से कर दीजिए। ये जो नाइन है, नाइनटीन है, ट्वेंटी है और ये नाइन है, इन सभी को दोस्तों एक बार आप प्लस कर दीजिए, ठीक है ना, इस तरीके से। और दोस्तों जो वटे में है उसको आप इस तरीके से लिख लीजिए, वन अपॉन में थ्री प्लस में टू अपॉन में थ्री प्लस में थ्री अपॉन में फोर प्लस में वन अपॉन में फोर। अब दोस्तों आप लोग क्या कीजिए, इनको ऐड कर दीजिए एक साथ और ये जो भिन्न का जो ये जोड़ है इसको फिर सॉल्व कर दीजिए। चलिए तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों 57 को आपको ऐसे ही रखना है, जो हमने यहाँ पर 9, 9, 19, 20 एंड 9 को प्लस किया है तो 57 आया। इसको आप ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है ना, इसको मत सॉल्व कीजिए आप। आप क्या कीजिए दोस्तों, जो वटे में है इसको आप सॉल्व कर दीजिए। तो दोस्तों इसका एलसीएम जो है यहाँ पर 12 आ गया है। आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो हर में जो संख्या है ना, हर में तीन जो है, तीन से आपको एलसीएम में भाग करना होता है 12 में, और जो भागफल आएगा दोस्तों उसको वन अंश जो है ना, अंश से आपको मल्टीप्लाई करना होता है। तो तीन चौक बारह, चार एकम चार, इसी तरीके से आप कर दीजिए दोस्तों, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तीन तिया नौ, चार तिया बारह, तीन एकम तीन, इस तरीके से इसको आप प्लस कर दीजिए, यहाँ पर 57 आपका आंसर आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेंगे, बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस। अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए तो 57 और 2 कितना हो गया, 59, 59 हमारा आंसर आ गया, ऑप्शन सी। चलिए तो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो है ना, देखिए यहाँ पर आप नोटिस करेंगे भिन्न का भाग और भिन्न का मल्टीप्लाई भी है। तो देखिए दोस्तों बोर्ड मास में मैंने आपको क्या बताया था, बोर्ड मास में सबसे पहले हमें क्या करना होता है, ब्रैकेट ऑफ डिवाइड, उसके बाद मल्टीप्लीकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले भिन्न का भाग हम सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले जो अंश में जो है ना, ऊपर वाली संख्या को हम जो है ऊपर वाले जो भी नंबर है इन सभी को सबसे पहले हम सॉल्व कर लेते हैं, देन उसके बाद इससे नीचे वाली संख्या को हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे भिन्न का भाग हो रहा है, भिन्न का भाग तो दोस्तों आपको आता ही है सॉल्व करने। हम इसका जब हम सॉल्व करते हैं तो देखिए भाग का साइन जो है ना एक बटे तीन के सामने है, यहाँ पर आप नोटिस करेंगे। जब हम भिन्न का भाग सॉल्व करते हैं दोस्तों तो जो हमारा डिनोमिनेटर होता है ना वो न्यूमरेटर के प्लेस पे आ जाता है, जिसके सामने भाग का साइन है वो संख्या, और जो अंश होता है वो हर के सामने आ जाता है, ठीक ना। तो जो हर है वो अंश के स्थान पर आ जाएगा और जो हमारा अंश है वो हर के स्थान पर आ जाएगा। अब इसको आप ऊपर में सॉल्व कर दीजिए, इसी तरीके से हम नीचे सॉल्व करेंगे। देखिए वन अपॉन में three multiply by one upon में थ्री। अब यहाँ पर एक बटे तीन के सामने जो है डिवाइड का साइन है तो इसको आप चेंज कर दीजिए, तीन जो है हर में है और एक अंश में है तो उल्टा कर दीजिए आप, अंश जो है वो हर के स्थान पर आ जाएगा और हर जो है वो अंश के स्थान पर आ जाएगा। तो इससे तो दोस्तों ये कट गया, तो ऊपर में हमारा आया एक बटे में तीन, और यहाँ पर बटे का मतलब होता है दोस्तों भाग। तो देखिए जब हम आगे सॉल्व करेंगे तो इसको हम चेंज करेंगे। देखिए अब यहाँ पर इससे ये कट गया तो एक बटे में तीन, नीचे भी एक बटे में तीन आया और ऊपर में भी एक बटे में तीन आया। तो देखिए अब इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, एक बटे में तीन और यहाँ पर डिवाइड का ये साइन है और एक बटे में तीन। तो देखिए दोस्तों डिवाइड का साइन जो होता है हम इसको इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं ना, यहाँ पर बटे में लिखा हुआ है तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसको। अब दोस्तों आप क्या कीजिए, ये भी हमारा भिन्न का भाग हो गया, तो इस तरीके से अब ये सॉल्व हो जाएगा, तीन से तीन कट गया तो हमारा आंसर एक आ गया, आ गया ना, एक ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से सॉल्व होता है। बस ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर ये जो बटे का साइन होता है ना ये एक भाग होता है, तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है दो अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या क्या है। सबसे पहले दोस्तों हम एक बार पूर्ण वर्ग और पूर्ण घन संख्याएँ क्या होती है ये हम जान लेते हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको पूर्ण वर्ग संख्याएँ क्या होती है, परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, ये दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था। तो दोस्तों पूर्ण वर्ग का मतलब ये होता है कि जब किसी संख्या का हम वर्गमूल निकालते हैं ना, तो दोस्तों उसका जो आंसर आएगा वो पॉइंट में नहीं आएगा, एक प्राकृतिक संख्या आएगा, एक नेचुरल नंबर आएगा, तो वो संख्या दोस्तों एक पूर्ण वर्ग कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर एक, एक का वर्गमूल दोस्तों एक ही होता है, बट दोस्तों दो जो है ना ये हमारा पूर्ण वर्ग नहीं है। अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया चार, तो दोस्तों इसका अगर आप वर्गमूल निकालेंगे तो इसका आंसर आएगा दो, पॉइंट में नहीं आएगा। तो इसलिए चार जो है, चार जो चार जो हमारी जो नंबर है ये क्या है, पूर्ण वर्ग है, परफेक्ट स्क्वायर है। इसी तरीके से दोस्तों आप देखेंगे नौ, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, उसके बाद सिक्सटीन, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है। बाकी दोस्तों इससे आगे ट्वेंटी फाइव होगा और भी संख्याएँ जो है अनंत तक चली जाएगी। तो जो संख्या है जिसका हम वर्गमूल निकालेंगे अगर उसका आंसर पॉइंट में नहीं आता, इस तरीके से आता है जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो ये हमारी पूर्ण वर्ग संख्या कहलाती है। जैसे यहाँ पर एक हो गया, चार हो गया, नौ हो गया। दोस्तों एक का घनमूल निकालेंगे तो एक ही आएगा, ठीक है ना, वर्गमूल और घनमूल एक ही आता है। सोलह हो गया यहाँ पर, आगे पच्चीस हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, ये सभी संख्याएँ। बाकी के परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, नॉन परफेक्ट स्क्वायर है ये सारे, पाँच छः सात ये सब।
इसी तरीके से दोस्तों जो है ना यहाँ पर घनमूल में होता है। जैसे मान लीजिए अब यहाँ पर पूछा गया, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर आठ लिख दिया। अब दोस्तों आठ का आपको घनमूल निकालने मैंने आपको बोला, तो घनमूल में हम क्या करते हैं, थ्री का पेयर बनाते हैं। पहले संख्याओं का हम फैक्टर कर देते हैं, तो आठ का फैक्टर आप इस तरीके से कर सकते हैं। और घनमूल में क्या करते हैं, हम थ्री का पेयर बनाते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि इसको जो है ना आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, चार की पावर एक बटे में दो। अब आप बोलेंगे सर चार का वर्गमूल तो दो होता है, तो सर आपने चार की पावर एक बटा दो के क्यों लिखा? तो दोस्तों चार की पावर एक बटा दो को जब आप सॉल्व करेंगे ना तो आपका दो ही आंसर आएगा। तो इसी तरीके से दोस्तों आप आठ को जो है आठ की पावर एक बटा तीन लिख सकते हैं, मतलब आठ जो घनमूल में है इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। और आठ का जब आप घनमूल निकालेंगे ना, देखिए इसको जब आप सॉल्व करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है घनमूल आठ, इसका आप घनमूल दो तरीके से निकाल सकते हैं। ये तो दोस्तों आपको आता ही है, ठीक है ना, इस तरीके से आप निकाल सकते हैं एक पेयर, तो यहाँ सॉरी दो आ जाएगा, यहाँ पर मैंने तीन लिख दिया है सॉरी, तो आठ का घनमूल यहाँ पर दो आ गया। और दोस्तों इसको जो है आठ को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, बात सेम ही है। बात सेम कैसे है तो देखिए आठ को दोस्तों आप तीन बार फैक्टर करके लिख सकते हैं, तो आठ को तीन बार फैक्टर करके लिख सकते हैं ना, मतलब कि दो के फॉर्म में, सॉरी आठ को जो है तीन बार फैक्टर करके लिख सकते हैं दो के फॉर्म में। तो इसी तरीके से दोस्तों दो की पावर तीन आप लिख सकते हैं आठ को, क्योंकि इस तरीके से हम लिख सकते हैं दो की पावर तीन। और इसी तरीके से दोस्तों आप एक बटा तीन लिख दीजिए, इसका ये जो पावर है, और इससे ये कट जाएगा, तो दो आ गया ना, बात तो सेम ही है। तो इसी तरीके से दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आठ जो एक संख्या है इसका अगर आप घनमूल निकालते हैं तो आपका आंसर आएगा दो। बट दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है आठ जो है ये परफेक्ट क्यूब है, मतलब पूर्ण घन है। और दोस्तों यहाँ पर अगर मैंने छह लिखा तो छह पूर्ण घन नहीं है, क्योंकि इसको अगर आप फैक्टर करेंगे दो तीन छह, कोई भी तीन का पेयर नहीं बन रहा है संख्या है। तो इस तरीके से इसमें जो है ना, इसमें हमारा हो गया नौ अगर है कि नहीं है, नौ नहीं है दोस्तों, देखिए यहाँ पर तीन का पेयर नहीं बन रहा है। इसी तरीके से अगर एक तीन और लगा देंगे तो सत्ताईस बन जाएगा। देखिए सत्ताईस जो है ना ये हमारा पूर्ण घन है, सत्ताईस पूर्ण घन है, आठ पूर्ण घन है। इसी तरीके से दोस्तों एक सौ पच्चीस पूर्ण घन है, और भी बहुत सारे चौंसठ पूर्ण घन है, जैसे चार चौक सोलह और सोलह चौक चौंसठ, तो चार का क्यूब चौंसठ होता है और चौंसठ का वर्गमूल जब आप निकालेंगे, सॉरी चौंसठ का घनमूल निकालेंगे, सॉरी दोस्तों चौंसठ का घनमूल निकालेंगे तो चार आएगा। तो चौंसठ जो है ना ये एक पूर्ण घन संख्या है। तो इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कि दो अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या है। तो देखिए एक अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या है हमारा क्या है, आठ है ना, आठ है एक अंकों की सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या है, क्योंकि आठ का यहाँ पर जब आप क्यूब निकालेंगे तो आपका जो है यहाँ पर घन निकालेंगे, घनमूल, तो यहाँ पर आपका दो आएगा, पॉइंट में आंसर नहीं आएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर अगर 27 का निकालते हैं घनमूल तो तीन आता है। तो देखिए, दो अंकों की पूछा गया है तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। अगर एक अंकों की पूछा जाता तो आठ हो जाता। सॉरी, एक अंकों की पूछा जाता दोस्तों तो यहाँ पर एक होता, क्योंकि एक का घनमूल तो दोस्तों एक होता है ना। तो सबसे छोटा जो है ना, एक का, एक अंकों की सबसे छोटा पूर्ण वर्ग और पूर्ण घन संख्या अगर पूछा जाए तो हमारा एक ही होगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि एक का घनमूल एक ही होता है और एक का वर्गमूल एक ही होता है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। दोस्तों एक चीज जो है ना, यहाँ पर मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा था। देखिए यहाँ पर दोस्तों एक चीज आप नोटिस करेंगे, 64 जो है ना ये पूर्ण वर्ग संख्या भी है और ये दोस्तों पूर्ण घन संख्या भी है। चौसठ जो है ये पूर्ण वर्ग संख्या भी है और पूर्ण घन संख्या भी है। कैसे दोस्तों? तो देखिए यहाँ पर चौसठ का आप वर्गमूल निकालेंगे तो देखिए दोस्तों वर्गमूल अगर आप चौसठ का निकालते हैं तो यहाँ पर आपका आठ आएगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और अगर आप घनमूल निकालते हैं तो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, तो तीन का पेयर बन रहा है तो चौंसठ का घनमूल हमारा यहाँ पर चार हो जाएगा और चौंसठ का वर्गमूल आठ हो जाएगा। तो चौंसठ जो है ना ये पूर्ण वर्ग संख्या भी है और पूर्ण घन संख्या भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तो दो लाख तैतालीस हजार को कौन सी संख्या से भाग दिया जाए ताकि संख्या जो है ना एक पूर्ण घन संख्या हो जाए। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको जो है ना जीरो वाली जो संख्या होती है ना उसका वर्गमूल और घनमूल निकालना सिखाता हूं शॉर्टकट तरीके से। उसके बाद दोस्तों इस क्वेश्चन को जो है ना आप बहुत ही आसान तरीके से और सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने लिख दिया हंड्रेड। तो दोस्तों हंड्रेड का अगर आपको वर्गमूल निकालना है, देखिए हंड्रेड जो है ना ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है। अगर आप इसका वर्गमूल निकालेंगे तो शॉर्टकट ट्रिक के द्वारा इस तरीके से निकाल सकते हैं। ऐसा तो दोस्तों अगर आप इसको फैक्टर करके वर्गमूल निकाल सकते हैं इस तरीके से, बट अगर बहुत बड़ी संख्या दे दिया जाए जीरो लगाकर लाखों में दस लाख तक, तो फिर उसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे? यहाँ पर तो दोस्तों आप इस तरीके से फैक्टर कर लेंगे तो इसका दस आ जाएगा। बट अगर जीरो लगाकर यहाँ पर दस हजार दे दिया जाए तो फिर कैसे आप करेंगे? तो देखिए यहाँ पर सौ का मैं बताता हूँ, उसके बाद दस हजार का बताऊंगा। एक हजार जो है ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, क्योंकि एक हजार का अगर आप वर्गमूल निकालेंगे तो पॉइंट में आंसर आएगा। तो देखिए दोस्तों इसका हम वर्गमूल निकालते हैं। तो इसको वर्गमूल निकालने के लिए दोस्तों क्या करना होता है आपको, जीरो वाली संख्या में जैसे हम जो है ना वर्गमूल जब हम निकालते हैं तो दोस्तों हम क्या करते हैं, अंदर फैक्टर करते हैं और उस संख्या का जो है ना पेयर बनाते हैं। घनमूल में हम तीन का पेयर मतलब कि तीन संख्याओं का समूह बनाकर जो है एक बार बाहर निकालते हैं और वर्गमूल में दो संख्याओं का एक समूह बनाकर एक बार एक बार बाहर निकालते हैं और घनमूल में तीन संख्याओं का पेयर बनाकर एक बार बाहर निकालते हैं उस संख्या को। तो यहाँ पर सेम वैसे ही करना है। वर्गमूल में क्या करना है दोस्तों, जीरो का जो है ना दो पेयर बनाना है। और देखिए एक का वर्गमूल और एक का घनमूल तो एक ही होता है, तो आपको एक लिखना है और दो जीरो का एक जीरो लिख देना, बस दस हो गया हमारा इसका, सौ का वर्गमूल दस हो गया। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर अगर मैं मान लीजिए दस हजार लिखता हूं, इसका अगर आपको वर्गमूल निकालना है तो इसका वर्गमूल आप कैसे निकालेंगे? अब आप बोलेंगे, सर, एक हज़ार का वर्गमूल निकाल कर दिखाइए। तो देखिए दोस्तों, एक हज़ार का वर्गमूल अगर मैं यहाँ पर निकालता हूँ तो वो पॉइंट में आंसर आएगा, क्योंकि ये एक हज़ार जो है ना पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। कैसे नहीं है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप पेयर बनाएँगे ना तो ज़ीरो का यहाँ पर पेयर नहीं बन रहा है। देखिए, दस हज़ार का आप पेयर बना दीजिए और एक का वर्गमूल तो एक ही होता है, एक लिखिए और एक पेयर एक पेयर बना तो एक ज़ीरो और एक यहाँ बना तो एक ज़ीरो ये, ठीक है ना? तो देखिए सौ, दस हज़ार का यहाँ पर वर्गमूल सौ आ गया। लेकिन दोस्तों एक हज़ार जो है ना ये पूर्ण घन संख्या है। देखिए एक हज़ार पूर्ण घन संख्या है, तीन ज़ीरो, इसमें तीन ज़ीरो, जब हम अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर आपको एक हज़ार दे दिया, अगर आपको निकालना है घनमूल तो घनमूल में हम थ्री का पेयर बनाएँगे, तीन संख्याओं का मतलब तीन डिजिट का, तो तीन ज़ीरो का एक ज़ीरो हम उतारेंगे और एक का घनमूल एक ही होता है, एक का वर्गमूल एक ही होता है, तो दस, एक हज़ार का जो घनमूल निकला वो दस निकला। और इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं, देखिए इस तरीके से भी आप कर सकते हैं फैक्टर करके, ठीक है ना, बात सेम ही है, घनमूल निकालना हो तो दस आया। दोस्तों आप इस क्वेश्चंस को जो है पांच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं, बस थोड़ा सा दिमाग लगाइए। देखिए दो लाख तैतालीस हजार है यहाँ पर दोस्तों, तो आप क्या कीजिए, जब हम घनमूल निकालते हैं तो जीरो वाली संख्याओं का घनमूल निकालते हैं तो जीरो का जो है हम तीन संख्याओं का समूह बनाते हैं और उसको वन टाइम लिखते हैं, तो एक जीरो यहाँ पर आप लिख दीजिए। अब हमें क्या करना है दोस्तों, दो सौ तैंतालीस को जो है ना आखिर हम कौन सी संख्या से भाग करें जिससे वो जो संख्या है ना वो पूर्ण घन बन जाए। तो देखिए अगर हम तीन से भाग करते हैं दोस्तों तो तीन अठे चौबीस और तीन एकम तीन, आठ सौ दस दोस्तों ये एक पूर्ण घन नहीं है। अगर आप इसका घनमूल निकालेंगे और संख्याओं का समूह बनाएंगे तीन संख्याओं का, तो यहाँ पर पेयर आपका नहीं बनेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप मान लीजिए नौ सत्ताईस से मान लीजिए करते हैं तो सत्ताईस नीम जो होता है ना, सत्ताईस नीम दो सौ तैंतालीस होता है, तो सत्ताईस नीम दो सौ तैंतालीस ये कट गया तो नब्बे हो गया यहाँ पर। तो दोस्तों नब्बे भी ये पूर्ण घन नहीं है, क्योंकि नब्बे पूर्ण घन नहीं है। अगर आप इसका घनमूल निकालेंगे, मैं आपको निकाल कर दिखा दूंगा, तो यहाँ पर तीन संख्याओं का समूह जो है वो पेयर में नहीं बनेगा। अगर आप नौ से भाग करते हैं दो सौ तैंतालीस में, ठीक है ना, नौ से अगर आप भाग करते हैं इसमें, क्योंकि तीन जीरो का तो यहाँ पर हमने पेयर बना दिया है, एक जीरो यहाँ लिख दिया, इसको अगर आप नौ से भाग करते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पर नौ दुनिया अठारह और उसके बाद छः तीन नौ, नौ सते तिरसठ सात, दो सौ सत्तर दोस्तों ये आपका पूर्ण घन संख्या है। अब कैसे है तो देखिए पूर्ण घन संख्या दो सौ सत्तर है, अगर आप इसका जो है ना घनमूल निकालेंगे तो आपका दोस्तों इसका राइट आंसर जो होगा, देखिए आप इसको फैक्टर करेंगे तो इस तरीके से दोस्तों लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, तीस के फॉर्म में तीन बार आप इसको फैक्टर कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए ट्वेंटी सॉरी दो सौ सत्तर को दोस्तों हम इस तरीके से फैक्टर कर सकते हैं तीस के फॉर्म में। और आप सभी जानते हैं दोस्तों घनमूल जब हम निकालते हैं ना किसी संख्या का तो उसका फैक्टर करते हैं और तीन संख्याओं का एक समूह बनाते हैं और एक बार उसको जो है हम बाहर लिख देते हैं। तो तीस जो हो गया दो सौ सत्तर का घनमूल हो गया, हो गया ना। तो ये हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ऑप्शन सी, क्योंकि हमने नौ से भाग किया था।
ठीक है ना। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों नौ से हमने दो लाख तैतालीस हजार में भाग किया था तो हमारा कितना आया था, ये तीन जीरो का हमने यहाँ पर एक जीरो लिखा था और सत्ताईस आया था। दो सौ तैंतालीस में हमने जब नौ से भाग किया था तो, तो दो सौ सत्तर आ गया था। दो सौ सत्तर का जब हमने घनमूल निकाला तो एक हमारा यहाँ पर जो आंसर आया ना वो एक जो है नेचुरल नंबर आया, पॉइंट में नहीं आया। तो इसी तरीके से जो है ये 270 एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो भाग हमने, हमें वही पूछा गया कि किस संख्या से भाग दी जाए, तो नौ से दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन काफी ज्यादा आसान है। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए जब आप यहाँ पर देखेंगे ये हमारा वर्गमूल का साइन है। अब दोस्तों चार जो है ना यहाँ पर क्यूब में है, मतलब चार की पावर तीन, तो इसका मतलब क्या है, चार को आप तीन बार मल्टीप्लाई कर दीजिए तो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौसठ, सिक्सटी फोर, और पंद्रह का यहाँ पर दोस्तों स्क्वायर है तो पंद्रह को दो बार आप मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ पच्चीस आएगा। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, देखिए चौंसठ और दो सौ पच्चीस को आप प्लस कर दीजिए। जब आप इसको प्लस करेंगे तो दोस्तों दो सौ नवासी आएगा। देखिए यहाँ पर हो गया पाँच चार नौ छः और दो आठ और दो, दो सौ नवासी। अब हमें वर्गमूल में दो सौ नवासी रखना है। देखिए वर्गमूल में हमें दो सौ नवासी रखना है और दोस्तों इसकी जो पावर है ना वो तीन है। देखिए यहाँ पर जो है दोनों तरफ ब्रैकेट लगाकर, मतलब इसका होल ब्रैकेट और यहाँ पर जो है इसकी घात जो है तीन लिख दिया है, पावर में तीन है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले तो आप एक चीज देखिए कि जो दो सौ नवासी है ना ये वर्गमूल में है, तो वर्गमूल में है दोस्तों, तो हमें क्या करना है, दो सौ नवासी का हम वर्गमूल निकाल देंगे और जो आएगा उसका क्यूब लगा देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो दो सौ नवासी का हम वर्गमूल निकाल लेते हैं। दोस्तों दो सौ नवासी का हम वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो वर्गमूल दोस्तों आपको मैंने बताया है दो तरीके से निकालते हैं, एक फैक्टर मेथड द्वारा जिसमें हम पेयर बनाते हैं और दोस्तों और एक भाग विधि द्वारा वर्गमूल निकालते हैं। तो भाग विधि में क्या करते हैं दोस्तों, हम नंबर को लिखते हैं और क्या करते हैं ना, देखिए राइट हैंड साइड से जो है ना हम पेयर बनाते हैं संख्याओं का। तो देखिए नवासी एक पेयर बन गया क्योंकि यहाँ पर दो डिजिट है, बट दो बट दोस्तों यहाँ पर टू जो है ना ये सिंगल रह गया, इसका कोई पेयर नहीं बना। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू में जो है हम सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो इसको दोस्तों भाग के तरीके से करते हैं, लेकिन भाग विधि में के तरीके से जब हम वर्गमूल निकालते हैं ना तो यहाँ पर जैसे हम क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए आठ का हम वर्गमूल, सॉरी आठ में मान लीजिए हम चार से मान लीजिए हम भाग करते हैं, एक मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल के थ्रू। तो क्या करते हैं, चार दूनी आठ, तो चार को हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं जब हम भाग करते हैं तो। लेकिन दोस्तों जब हम वर्गमूल करते हैं ना तो जो संख्या हम रखते हैं उसी से उसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए अगर हम मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर मैं टू रखता हूँ, यहाँ पर जो है अगर मैं टू रखता हूँ तो क्या होगा दोस्तों, टू में हमें करना है सबसे पहले क्योंकि पेयर बनाकर चलना है। तो यहाँ पर टू सिंगल रह गया, अब इसी को हम सॉल्व करेंगे। तो टू को अगर हम दोस्तों यहाँ पर टू रखते हैं तो हमें क्या करना होता है ना, टू को टू से मल्टीप्लाई करना होता है। तो टू टू जब फोर हो जाएगा, टू से तो ज़्यादा हो जाएगा, तो दोस्तों हमें एक ही रखेंगे यहाँ पर, तो एक को एक से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे भाग में हम चार दूनी आठ करते हैं ना, लेकिन भाग में हम ऐसे नहीं कर सकते, सॉरी वर्गमूल में हम ऐसे नहीं कर सकते, मतलब कि दो चौक आठ या दो, दो एकम दो ऐसे नहीं कर सकते। हो करने का तो दोस्तों हम ऐसे भी कर सकते थे, दो एकम दो, और दो यहाँ पर रख देते तो हो जाता। नहीं, भाग भाग विधि द्वारा जब हम वर्गमूल निकालते हैं ना तो जो संख्या हम यहाँ पर रखते हैं उसी से उसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं, और अगर उससे ज़्यादा आ गया तो हम नहीं रखेंगे, और सेम आ गया तो रख सकते हैं, या कम आ गया तो भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक ही रखेंगे और एक को एक से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक रखेंगे तो ऊपर में भी हमें एक लिखना होगा। अब दोस्तों वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आएगा। अब देखिए क्या करेंगे, दो में से एक घटा देंगे, एक आ गया। और सेकेंड स्टेप में हम क्या करेंगे, 89 लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें पूरा संख्या पेयर में लिखना होता है, आप ओनली एट नहीं लिख सकते। और सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, जो ऊपर में एक लिखा है और यहाँ पर जो एक लिखा है, इन दोनों को प्लस करके यहाँ पर हम लिख देंगे, एक और एक दो हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ऐसी संख्या रख, रखना है जिसको दोस्तों पूरी संख्या, ये पूरी संख्या से मल्टीप्लाई करने पर जो है वन एट नाइन आ जाए। तो मान लीजिए दोस्तों, अगर मान लीजिए यहाँ पर हम सात रखते हैं तो सात जब हम रखेंगे ना तो सात से ही ट्वेंटी सेवन में मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर हम सात रखते हैं तो ये सत्ताईस बन जाता है। अब सत्ताईस को दोस्तों सात से ही हमें मल्टीप्लाई करना होगा, जो संख्या हम यहाँ पर रखते हैं। तो देखिए सत्ताईस को आप सात से करते हैं तो एक सौ नवासी आ रहा है। देखिए सात सत्ते उनचास, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, नाइन आ गया यहाँ पर, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन और फोर दोस्तों एटीन हो गया, वन एट नाइन, ठीक ना। तो मतलब दो सौ नवासी का जो वर्गमूल आया वो आ गया हमारा सत्रह, क्योंकि यहाँ पर हमने जो सात लिखा है वो हमें ऊपर में यहाँ पर उतारना होगा। ये तो दो सौ नवासी का वर्गमूल दोस्तों हमारा सत्रह आ चुका है, या फिर हम इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, सेवनटीन को जो है यहाँ पर इसकी पावर थ्री लगा देंगे, ठीक है ना। अब सेवनटीन का जो है दोस्तों इसको थ्री टाइम आप मल्टीप्लाई कर दीजिए या सेवनटीन का आप क्यूब कर दीजिए, तो हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरीके से आप कर दीजिए। तो दोस्तों इसको आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो चार हजार नौ सौ तेरह आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। चार सही बारह बटे में एक सौ पच्चीस को दोस्तों आप एक जो है सिंपल फ्रैक्शन में आप चेंज कर दीजिए इसको। तो सबसे पहले 125 को आप चार से मल्टीप्लाई कीजिए और दोस्तों 12 को आप प्लस कर दीजिए। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार को आप 125 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 500 आ जाएगा। 500 में आप दोस्तों 12 प्लस करेंगे तो 512 आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें घनमूल निकालना है, तो सबसे पहले 512 लिखेंगे ऊपर में और नीचे में 125। अब दोस्तों हमें घनमूल निकालना है, तो 512 का घनमूल दोस्तों हमारा होता है 8 और 125 का घनमूल होता है दोस्तों 5। आठ बटे में पाँच इसका राइट आंसर आ जाएगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर इस तरीके से आपको चेंज करना है, तो क्या कीजिए आप इस तरीके से भाग कर दीजिए, पाँच एक कम पाँच, यहाँ पर तीन आ जाएगा, तो एक सामने आ जाएगा, तीन ऊपर और पाँच नीचे, मतलब इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। देखिए इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, एक जो है ना ये, ये सबसे आगे आ जाएगा और तीन जो सबसे नीचे है वो सबसे ऊपर लिखना है, ठीक है ना, और पाँच जो है इसको सबसे नीचे लिखना है जो सबसे आगे है। इस तरीके एक सही एक सही तीन बटे में पाँच, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
दोस्तों, कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे कि मैंने 125 और 512 का घनमूल कैसे निकाला। तो सिंपली दोस्तों मैंने फैक्टर किया है। देखिए ये पाँच से जो है पाँच दूनी दस, पाँच पचे पच्चीस, ठीक है ना, पाँच पचे पच्चीस, पाँच एकम पाँच। तो देखिए दोस्तों घनमूल में हम क्या करते हैं, घनमूल में हम थ्री तीन संख्याओं का समूह बनाकर उसका फैक्टर निकालते हैं, निकालते हैं ना। तो हमें क्या करना है, 125 का जो है घनमूल निकालना है, 125 का घनमूल निकालना है। तो पाँच के फॉर्म में फैक्टर हो चुका है 125 का, तो क्या कीजिए, तीन संख्याओं का आप समूह बना दीजिए इस तरीके से, और एक बार आप बाहर निकाल दीजिए पाँच, तो 125 का घनमूल पाँच आ गया। और 512 का दोस्तों मैंने क्या किया, उसका भी फैक्टर कर दिया है। देखिए आप इसको किसी भी फॉर्म में कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, आप दो के फॉर्म में भी कर सकते हैं और आठ के फॉर्म में भी कर दीजिए तो जल्दी हो जाएगा। तो ऐसे करेंगे दोस्तों तो काफ़ी जो है, चलिए दो के फॉर्म में ही फैक्टर कर लेते हैं। दो दूनी चार, दो पच्चे दस, दो छिक बारह। उसके बाद दोस्तों देखिए दो एकम दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, एक सौ अट्ठाईस। एक सौ अट्ठाईस का आधा दोस्तों कितना होता है, दो छिक बारह, दो चौक आठ, चौंसठ। उसके बाद यहाँ बत्तीस आ जाएगा, उसके बाद यहाँ सोलह आ जाएगा। अब हम आगे करते हैं, दो अट्ठे सोलह, दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, घनमूल में आपको पता है थ्री का पेयर बनता है, तो यहाँ पर दो टू टू के फॉर्म में फैक्टर हुआ है ना 512 का, दो के फॉर्म में, तो तीन तीन का पेयर बना दीजिए। यहाँ पर दो है, एक ही ये ले लीजिए, तो तीन हो गया यहाँ पर और एक ही ये हो गया। मतलब कि दो दो के फॉर्म में जो हमने फैक्टर किया है, यहाँ पर तीन तीन संख्याओं का अगर हम पेयर बनाए ना, मतलब एक समूह बनाए, तो तीन बन रहा है, बन रहा है ना, एक ये, एक ये और एक ये। तो हमें क्या करते हैं, जब हम फैक्टर करते हैं दोस्तों तो घनमूल में तीन संख्याओं का समूह बनाते हैं और एक बार बाहर निकालते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने निकाला है घनमूल। यहाँ पर देखिए एक पेयर बन गया, जो हमने फैक्टर किया है वो यहाँ पर मैंने लिख दिया है 512 का। इस तरीके से वन टाइम दो निकाल दीजिए, एक बार और और एक बार और, तीन बार दो बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर एक बार निकलेगा, तो तीन बार दो बाहर निकलेगा और यहाँ पर एक बार निकलेगा। देखिए इस तरीके से, और एक बार पाँच, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ बटे में पाँच आया था ना। और इसको दोस्तों हमने इस तरीके से भाग किया था, बाकी के तो आपको पता ही है। चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये सारी संख्याएं वर्गमूल में है तो पॉइंट में भी तो है ना दोस्तों, तो पॉइंट हमें हटाना है। तो वर्गमूल में हम पॉइंट कैसे हटाते हैं, देखिए सेम वैसे ही हटाते हैं जैसे सिंपल जो नंबर होता है। तो यहां पर दोस्तों क्या कीजिएगा आप, एक सौ छप्पन पॉइंट टू फाइव है, तो क्या कीजिए दोस्तों, पॉइंट को हटाकर नीचे कितने आपको पता है पॉइंट का एक लिखते हैं और बाकी जितनी डिजिट डिजिट होती है उतना जीरो लगा देते हैं। तो टू डिजिट है तो दो जीरो लगा देंगे। इस तरीके से हो गया पहला। और सेकंड में दोस्तों क्या करेंगे, देखिए सेकंड में भी सेम वैसे ही होगा। देखिए यहाँ पर अगर हम पॉइंट हटाएंगे ना तो चार डिजिट है तो चार जीरो लग जाएगा और ऊपर में 81 होगा, 81 बचेगा। क्यों? क्योंकि आगे में जीरो है उसका कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि हमने पॉइंट हटा दिया है ना, तो पॉइंट हटा दिया तो अब हमारा जो है 81 है ऊपर और नीचे कितना है तो एक लिखेंगे पॉइंट का और चार जीरो है, सॉरी चार डिजिट है तो चार जीरो लगाएंगे।
ये हो गया। अब इसको भी वैसे ही करेंगे सेम, पॉइंट हटाएंगे, एक लिखेंगे नीचे और चार डिजिट है, चार जीरो लगा देंगे। ऊपर तीन सौ इकसठ बटे में हमारा नीचे आ जाएगा दस हजार, ठीक है ना, चार जीरो है, चार जीरो लग जाएगा इस तरीके से। तो अब हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे करते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है ना, देखिए इसको मैंने नहीं लिखा है, इसको मैं लिख दूंगा। देखिए इसको यहाँ पर अब हमारा कितना बन गया, एक लाख छप्पन हजार, सॉरी पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस बन गया। ये हमारा पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस बन गया और यहाँ पर इक्यासी बन गया। तो इक्यासी का वर्गमूल तो आप निकाल लेंगे, नौ निम इक्यासी, नौ आ जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस का आप वर्गमूल कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम इसको निकालते हैं, उसके बाद हम तीन सौ इकसठ का निकालेंगे और सौ का वर्गमूल तो हमें पता ही है, सौ का वर्गमूल दस होता है और इसका दोस्तों पेयर बना दीजिए तो दस हज़ार का वर्गमूल हमारा एक और दो जीरो यहाँ पर लगा देंगे तो दस हज़ार का वर्गमूल हमारा सौ हो जाएगा, ये भी हमें पता है। और यहाँ पर भी नीचे में दस हज़ार आएगा तो दस हज़ार का वर्गमूल हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, दस हज़ार का वर्गमूल हमारा सौ आ जाएगा। बस हमें पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल नहीं पता है, ठीक है ना, तो पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल निकाल लेते हैं। इस तरीके से करते हैं जब हम वर्गमूल निकालते हैं तो। अब देखिए क्या करना है, यहां पर हमने दोस्तों पेयर बनाया। वर्गमूल में सबसे पहले राइट हैंड साइड से हमें पेयर बनाना होता है संख्याओं का। अब हम एक यहां पर बचा सिंगल, तो अब एक को ही सबसे पहले हम यहां पर सॉल्व करेंगे। तो एक यहां पर हम लिखेंगे और एक ऊपर में लिखेंगे, ठीक है ना। एक को वन से वन से वन को वन टाइम आप मल्टीप्लाई करेंगे तो एक ही आएगा। अब एक आएगा दोस्तों तो एक से एक कट गया हमारा। सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, जो ऊपर में एक लिखा और नीचे यहाँ पर एक लिखा, इन दोनों को जोड़कर यहाँ पर लिखेंगे। और सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, ये जो पेयर बना है ना छप्पन, इसको हम यहाँ पर लिख देंगे। अब दोस्तों ट्राई करना है आपको, यहाँ पर ऐसी संख्या रखना है जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पर जो है छप्पन आ जाए। तो क्या आ रहा है देखिए, देखिए तो यहाँ पर दोस्तों अब हमें क्या करना है ना, सेकंड स्टेप में आपको पता है सेकंड स्टेप में क्या करते हैं, जो हम यहाँ पर एक लिखते हैं और ऊपर में इन दोनों को जोड़कर यहाँ पर लिख देते हैं, और ये जो छप्पन हमारा पेयर बना है वो यहाँ पर लिख दिया मैंने। अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पर ऐसी संख्या रखना है जो छप्पन को पूरी तरह से काट दे या उससे कम आए, है ना, क्योंकि हमारे पास आगे भी संख्या है। अगर सॉल्व यहाँ पर अगर पूरी तरह से सॉल्व नहीं होगा तो पच्चीस भी हम उतारेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर दोस्तों तीन रखते हैं तो यहाँ पर तेईस बन जाएगा। तो तीन जो हम रखेंगे ना यहाँ पर, तो हमें नीचे भी तीन से ही मल्टीप्लाई करना होगा, मतलब कि तेईस को तीन से मल्टीप्लाई करना होगा। तो तीन तिया नौ, तीन दो नीचे उनहत्तर, ज़्यादा हो रहा है तो हम दो ही रखेंगे। तो अगर हम यहाँ पर दो रखेंगे तो बाईस बन जाएगा, तो बाईस को फिर हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे। जो संख्या हम रखेंगे जो डिजिट, उसी से हमें उस पूरी संख्या को मल्टीप्लाई करना होगा, तो चौवालीस आ जाएगा। अब क्या कीजिएगा, चौवालीस आ गया, अब इसको आप घटा दीजिए, तो वन और यहाँ पर टू, ठीक है ना, बारह आ गया। और ये जो पच्चीस है ना, आप देखिए अब सेकंड थर्ड स्टेप हमारा स्टार्ट हो गया है, तो जो दो हमने यहाँ पर उतारा है ना वो ऊपर भी लिख दीजिए, ठीक है ना, दो मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, थर्ड स्टेप में क्या करना होता है, जो हमने ऊपर में दो उतारा है, यहाँ पर बारह बन गया ना ऊपर में ऊपर में जो मैंने दो उतारा है, अब यहाँ पर हमारा बाईस बन गया, तो बाईस और ये जो दो है ना, इसको हम प्लस कर लेंगे तो बाईस और दो चौबीस हो जाएगा, ठीक है ना। बाईस जो है ये इस और बारह को आप प्लस मत कीजिएगा, बाईस और बारह ओनली टू आप प्लस कीजिएगा जो आपने उतारा है, तो बाईस और दो चौबीस हो गया। अब यहाँ पर क्या कीजिएगा, देखिए दोस्तों बारह तो यहाँ पर बहुत छोटा स्मॉल नंबर है, तो चौबीस तो ये जाएगा नहीं, तो अब हम ये पूरी डिजिट उतारेंगे, ठीक है ना। आप ओनली दो मत उतारिएगा, क्योंकि दोस्तों हम पेयर में ही संख्याओं को रखते हैं और पेयर में ही उतारते हैं, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों चौबीस जो है ना, यहाँ पर एक ऐसी संख्या रखेंगे जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पर 1225 आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा 24 आया। अब यहाँ पर आखिर हम कौन सी संख्या रखें जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पे जो है ना 1225 आ जाए। अगर आ जाता है दोस्तों तो फिर हमारा जो है वर्गमूल निकल जाएगा 15625 का, ठीक ना। तो देखिए मान लीजिए दोस्तों अगर हम यहाँ पर पाँच रखते हैं तो यहाँ पर 245 बन गया और पाँच से ही मल्टीप्लाई करना होगा, इस तरीके से हम करते हैं वर्गमूल में। तो देखिए पाँच पचे पच्चीस, पाँच चौक बीस और दो बाईस, पाँच दूनी दस, दस और ये दो कैरी जो हो गया हासिल, दस और दो बारह, यहाँ पर दोस्तों बारह सौ पच्चीस आ रहा है। देखिए तो ये पूरी तरह से जो है यहाँ पर कट गया, तो यहाँ पर हमारा वर्गमूल निकल चुका है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जो हमने पाँच लिखा है वो यहाँ पर आप लिख दीजिए, तो ऊपर में कितना हो जाएगा एक दो पाँच, मतलब कि एक सौ पच्चीस, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का वर्गमूल हमारा एक सौ पच्चीस निकला, ठीक है ना। पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का जो हमारा वर्गमूल निकला है वो निकला है एक सौ पच्चीस, ठीक है ना। मैंने फैक्टर मेथड के द्वारा इसलिए नहीं किया क्योंकि उसमें ज्यादा टाइम लग जाता, तो भाग विधि द्वारा आप जल्दी से निकाल सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है ना पॉइंट में था, तो पॉइंट तो हम हटा दिए, उससे कोई मतलब नहीं है, वो उसको हमने हटा दिया है। देखिए दोस्तों अब हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं क्योंकि हमने पॉइंट हटा दिया है, हटा दिया ना। तो अब हमें देखिए खाली दोस्तों हमें 15,625 का वर्गमूल हमें नहीं पता था, तो ये हमने निकाल लिया। अब कितना आया था, तो दोस्तों 15,625 का वर्गमूल हमारा 125 आया था, आया था ना। और 10 का वर्गमूल, सॉरी यहाँ पर 100 है, तो 100 का वर्गमूल आपको पता है दोस्तों, मैंने निकालना सिखा दिया है, जीरो वाली संख्या का 10 आ जाएगा। तो 125 बटे में 10, पहली जो है यहाँ पर 125 बटे में 10 आ गया इसका। और देखिए इसका आ जाएगा दोस्तों नौ निम इक्यासी, नौ बटे में देखिए यहाँ पर 100, दस हजार का जो वर्गमूल आ जाएगा 100, यहाँ पर 361 का निकालना पड़ेगा। दोस्तों 361 का जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो 19 आएगा, ठीक है ना, 19 बटे में देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया दोस्तों जीरो वाली संख्याओं का वर्गमूल निकालना आपको मैंने बताया है, दो जीरो का जो है ना एक पेयर बना लेना और एक का वर्गमूल एक ही आता है, तो दो जीरो का एक जीरो लिखना है, एक लिख दिया, एक का वर्गमूल एक ही होता है, और दो जीरो का एक जीरो, यहाँ पर चार जीरो है तो दो जीरो का एक जीरो, फिर दो जीरो का एक जीरो, तो आ गया हमारा सौ, दस हजार का वर्गमूल। अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब इसको जो है ना इसको इससे भाग कर दीजिए, इसको इससे भाग कर दीजिए, इसको इससे भाग कर दीजिए और उसको प्लस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा।
दोस्तों आप इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। पहला तरीका तो दोस्तों आप भिन्न का जोड़ कर दीजिए और दूसरा सबसे आसान तरीका है ये कि आप इसको दोस्तों भाग कर दीजिए तो और जल्दी हो जाएगा। देखिए आप 125 में जो है 10 से भाग करेंगे तो 12.5 आएगा आएगा ना? और 100 से 9 में भाग करेंगे दोस्तों तो 0.09 आएगा और 100 से 19 में भाग करेंगे तो 0.19 आएगा आएगा ना? अब इसको आप प्लस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर जो है ना माइनस का साइन है। दोस्तों मुझे ध्यान नहीं रहा कि माइनस का साइन है, सो उसके लिए सॉरी। और 19 बटे में 100, ठीक है ना, यहाँ पर माइनस का साइन है। तो अब क्या करना है दोस्तों, सेम वैसे ही कर दीजिए, 12.5 प्लस में 0.09 और माइनस में दोस्तों 0.19, ठीक है ना, पॉइंट में 19। तो इसको आप प्लस कर दीजिए, उसके बाद जो आएगा उसमें से 0.19 को आप माइनस कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी 12.4। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें क्या करना था दोस्तों, 12.5 प्लस में 0.09, ठीक है ना, इसको हमें प्लस करना था और माइनस में था 0.19। तो सबसे पहले मैंने प्लस किया तो 12.59 आ गया और उसमें से दोस्तों 0.19 को मैंने माइनस कर दिया तो यहाँ पर 12.4, ठीक है ना, 12.4 जो है यहाँ पर हमारा आंसर आ गया। और पॉइंट के बाद दोस्तों जीरो का कोई वैल्यू नहीं आता तो 12.4 हमारा आंसर आ गया ऑप्शन सी। अब दोस्तों कुछ स्टूडेंट को जो है ना यहाँ पर कंफ्यूजन हो रहा होगा कि मैंने 100 से जो है ना 9 में कैसे भाग किया, क्योंकि दोस्तों कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको पॉइंट वाला भाग नहीं आता होगा। तो देखिए यहाँ पर कैसे करते हैं, क्योंकि दोस्तों मैंने डिसाइड किया है कि थोड़ा बेसिक्स मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों ऐसे हैं जिनको मैथ नहीं आता। देखिए तो पॉइंट वाला भाग दोस्तों ऐसे करते हैं, देखिए यहाँ पर आप पॉइंट लगाइए और पॉइंट का एक जीरो आप लगा दीजिए। अब दोस्तों देखिए 90 बन गया। अब 90 100 से देखिए 100 से आप 90 भाग कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे ना, कम से कम अगर एक जीरो और लगा दे तो ये भाग हो जाएगा। तो पॉइंट यहाँ पर लिखा दोस्तों तो एक जीरो लगाया, अब ये भाग नहीं हो रहा है, तो फिर क्या करेंगे, एक जीरो लगा दीजिए यहाँ पर, तो ये एक जीरो यहाँ पर उतारना पड़ेगा, तो ये 900 बन गया। अब ये जो है कट जाएगा कितने बार में, तो 9 बार में, तो यहाँ पर 9 लगा दीजिए। तो कितना आया हमारा आंसर यहाँ पर, भागफल कितना आया, point zero nine, point zero nine आ गया ना, पॉइंट जीरो नाइन। तो इस तरीके से हम भाग करते हैं। और इसको दोस्तों जब आप सॉल्व करोगे तो पॉइंट का एक लिखोगे और जितनी डिजिट है उतना जीरो, तो बात वही आएगा। देखिए आ गया ना सॉल्व करने के बाद, यही है सेम। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। आज की इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर टेन तक सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान है। देखिए यहाँ पर बोला गया है कि 1000 में किस न्यूनतम पूर्णांक को जोड़ा जाए कि वह पूर्ण वर्ग बन जाए। तो दोस्तों सबसे पहले हम सभी जानते ही हैं कि जो यहाँ पर 1000 जो है ना ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, क्योंकि 1000 का जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो है ना एक प्राकृतिक संख्या जो है नहीं मिलेगा, मतलब कि इसका आंसर पॉइंट में आएगा। ये तो हम सब पहले ही जानते हैं, मैंने आपको बता दिया था। तो दोस्तों इसका वर्गमूल आखिर मतलब इसमें कौन सा न्यूनतम पूर्णांक, कौन सी संख्या इसमें जोड़ें 1000 में कि वो पूर्ण वर्ग बन जाए। तो दोस्तों हमें ट्राई कर लेना है। तो देखिए हमें सबका जो है ना एक हज़ार में दस जोड़ के ट्राई कर लेना है कि क्या ये मतलब पूरी तरह से डिवाइड हो रहा है। जैसे जब हम फैक्टर करेंगे तो पूरी तरह से पेयर बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो हम इसको भाग विधि द्वारा अगर करना, अगर आप भाग विधि द्वारा करते हैं तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम ट्राई करते हैं दस जोड़ के, ठीक है ना। तो एक हज़ार में दस अगर हम जोड़ते हैं तो एक हज़ार दस हो जाएगा। तो एक हज़ार दस का जो है हम एक बार वर्गमूल निकाल कर देखते हैं, ठीक है ना, भाग विधि द्वारा। तो आप सभी जानते ही दोस्तों पेयर बनाते हैं जब राइट हैंड साइड से जब हम भाग विधि द्वारा वर्गमूल निकालते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम ऐसी संख्या रखें जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पर दस आ जाए या उससे कम आए। तो दस तो आएगा नहीं, अगर हम दो रखते हैं तो दो दूनी चार, तीन रखते हैं तो तीन तिया नौ, तो फिर तीन यहाँ पर रख देंगे क्योंकि उसके पास में आ रही है वो संख्या। देखिए यहाँ पर मैंने तीन उतार दिया क्योंकि यहाँ पर मैंने तीन लिखा है। अब तीन को तीन से आप मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए दोस्तों जो यहाँ पर हम तीन उतारते हैं ना, लिखते हैं, वो ऊपर में भी हमें लिखना होता है। तो तीन तिया नौ आ जाएगा। देखिए अब यहाँ पर घटा देंगे हम एक, दस में से नौ गया एक, और ये जो डिजिट यहाँ पर जो मैंने पेयर बनाया है ना, इसको हम पूरी पूरी की पूरी संख्या यहाँ पर हम लिख देंगे। तो कितना बन गया 110। अब सेकंड स्टेप में क्या करते हैं दोस्तों, इन दोनों संख्याओं को जो है ना हम प्लस कर देते हैं और वो यहाँ पर लिखते हैं, तो तीन और तीन छः हो गया। अब दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर कौन सी संख्या रखेंगे, मतलब यहाँ पर कौन सी संख्या रखेंगे जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पे जो है ना 110 आ जाए या उससे कम आए। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक रखते हैं ना तो इकसठ बन जाएगा और इकसठ को आपको एक से मल्टीप्लाई भी करना होगा, मतलब कि जो संख्या यहाँ पर हम रखते हैं उसको उसी से मल्टीप्लाई भी करना होता है। तो देखिए इकसठ रखेंगे तो दोस्तों कम आ रहा है, मान लीजिए यहाँ पर टू रखते हैं तो बासठ बन जाएगा और टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो दो दूनी चार, छः दूनी बारह, एक सौ चौबीस। बट दोस्तों यहाँ पर एक सौ दस ही है तो ये नहीं हो रहा है, ठीक है ना, नहीं हो रहा है क्योंकि ये नहीं कट रहा है। अगर पूरी तरह से कट जाता तो फिर हमारा वर्गमूल निकल जाता। तो देखिए दोस्तों चौबीस रख के हम ट्राई करते हैं तो एक हज़ार चौबीस बन गया यहाँ पर। अब इसका हम वर्गमूल निकाल देते हैं इसी तरीके से पेयर बना के। तो देखिए तीन तिया नौ, तीन यहाँ पर हमने उतारा तो ऊपर में भी हमें तीन लिखना होगा। अब तीन तिया नौ यहाँ पर नौ लिख दिया, अब घटा देंगे, दस में से नौ गया एक। अब दोस्तों देखिए सेकंड स्टेप में इन दोनों संख्याओं को प्लस करना होता है, तीन और तीन छः। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ऐसी संख्या रखना होगा जिसको उससे मल्टीप्लाई करने पे जो है हमें देखिए 124 आ जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें 24 भी तो उतारेंगे ना। तो देखिए दो अगर हम दोस्तों रखते हैं तो देखिए दो से आप बासठ में मल्टीप्लाई करेंगे तो 124 आएगा। देखिए ये पूरी तरह से कट गया। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि हमें जो है ना यहाँ पर जो है 24 रखना होगा तो वो एक जो है पूर्ण वर्ग बन जाएगा। एक।